Hello everyone and welcome to the BankIQ. मेरा नाम है तरुण और अब हम करेंगे Puzzle का सेट नंबर 53। तो देखते हैं इसमें क्वेश्चन क्या गिवन है। ओके, सो ये आपके पास फर्स्ट क्वेश्चन है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब मैं इसे एक्सप्लेन करता हूँ, देखिए। ओके, सो इस Puzzle में गिवन क्या है, देखिए उसने हमसे बोला है कि 12 person are going to do a PhD in a pair of two. ठीक है, 12 लोग हैं जो कि पीएचडी करने वाले हैं दो के पेयर में। Fine. The person are, okay, जो पर्सन है उनके नाम यहाँ पर दिए हुए हैं। ठीक है। The topics for PhD are, okay, और उसने बोला कि जो टॉपिक्स हैं पीएचडी के लिए वो उनके नाम यहाँ पर दिए हुए हैं। ठीक है। They were named in different groups which are named after their favourite colours. Okay, और इन सबको अलग-अलग ग्रुप में करा गया जिन ग्रुप्स के नाम उनके फेवरेट कलर पर रखे गए। ठीक है, कलर्स के नाम यहाँ पर दिए हुए हैं। ओके, उसके बाद each topic and each colour is liked by only two person. Okay, और सुन ला कि हर एक टॉपिक और हर एक कलर सिर्फ दो पर्सन लाइक करते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अगर हम देखेंगे, देखिए टोटल पर्सन आपके पास कितने, 12 है ना, और उसने यहाँ पर, अ, 6 टॉपिक्स दिए हुए हैं। फाइन, तो इसका मतलब क्या है, इसमें से दो दो लोगों को एक एक टॉपिक पसंद है। फाइन, इसी तरीके से 6 क्या है उनके ग्रुप के नाम है जो कि डिपेंड किस पर कर रहे हैं, अ, कलर। ठीक है, उसके बाद उसने बोला कि A B Q R T N U, ये कुछ लोग हैं, ये सब क्या है, ये सिर्फ ही सिर्फ और सिर्फ मेल है। ठीक है, बाकी के जो बचे हुए हैं वो क्या है, वो फीमेल्स हैं। क्लियर है, यहाँ तक बेसिक चीज़ें आपको समझ में आई कि क्या गिवन है। अब इन्हीं सब पर बेस्ड उसने हमें यहाँ पर कंडीशंस दी हैं। तो एक काम करते हैं हम क्या कि कंडीशंस को प्रॉपरली लिख लेते हैं और फिर उसके बाद इस Puzzle को सॉल्व करेंगे। तो देखिए, ओके, सो अगर मैं यहाँ पर, अ, नेमिंग कर लेता हूँ, क्योंकि हमारे पास क्या है, 12 लोग हैं ना, तो A B C D E, uh, F and then you have P Q R S T U. ठीक है, हमने क्या करा, नाम लिख लिया यहाँ पर सारे। अब कंडीशंस लिखने की कोशिश करते हैं और जहाँ पर फिक्स होगी उनको हम फिक्स करा देंगे। उसने यहाँ पर हमें देखिए ए ये क्या है, मेल है, बी क्या है, मेल है, क्यू क्या है, मेल है, आर क्या है, मेल है, ठीक है, और टी मेल है और you mail है। फाइन, बाकी की क्या है यहाँ पर, फीमेल है।
ठीक है, अब उसने कंडीशन क्या बोली हमसे कि female chose the topic which starts with consonants. Okay, female कौन से टॉपिक्स को यूज़ कर चूज़ करती हैं? उन टॉपिक्स को चूज़ करती हैं uh, जिनका जो इनिशियल है, इनिशियल लेटर है, वो स्टार्ट किससे हो रहा है? वो स्टार्ट हो रहा है किससे? कॉन्सोनेंट से। मतलब कि जैसे कि अगर मैं बात करूँ फीमेल्स की, तो फीमेल्स क्या है यहाँ पर, उन्होंने मतलब कौन कौन से टॉपिक्स लिए? ये देखिए फ्रिक्शन ये लिया होगा, ठीक है, उसके बाद ऑसिलेशन नहीं, सिग्नल्स लिया होगा, ठीक है, उसके बाद एंटीना नहीं, डेटाबेस लिया होगा, ठीक है। तो इन तीन टॉपिक्स में से उन्होंने क्या लिया, अपने टॉपिक को चूज किया है, फाइन। और उसके बाद whereas male chose topics which starts with the vowel, okay, और जो मेल हैं वो बाकियों के जो आपके पास वॉवल बचे हुए उनमें से चूज करते हैं। तो मेल्स के लिए टॉपिक क्या है, वो है ऑसिलेशंस, फाइन। सेकंड क्या हो सकता है, एंटीना, एंड then universe, ठीक है, इनमें से होगा, ओके। उसके बाद उसने बोला कि A and B choose the same topic, okay, A और बी सेम टॉपिक चूज करते हैं, तो मतलब क्या, यहाँ पर मैं टॉपिक लिखता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैं उनके ग्रुप का नेम लिखूंगा। सो उसने बोला कि ए और बी का जो टॉपिक है वो क्या है, वो सेम है, फाइन। ऐसी बस हमने बना लिया, थोड़ा सा हमारे माइंड में क्लिक हो गया, ठीक। उसके बाद उसने बोला कि C is not paired with D, okay, और सी का पेयर डी के साथ नहीं है, ठीक है। And E did not choose friction but likes yellow colour, okay, और ई इसको फ्रिक्शन नहीं पसंद है, मतलब इसने टॉपिक चूज नहीं करा फ्रिक्शन, ठीक है, और इसको पसंद क्या है, येलो कलर पसंद है, ठीक है। उसके बाद उसने बोला the person going for oscillations and antenna topics does not like blue colour, okay, और उसने बोला कि वो पर्सन जो कि ऑसिलेशंस और एंटीना के लिए जाते हैं उनको ब्लू कलर नहीं पसंद है, ठीक है। उसके बाद the pink colour is liked by the person going for the topic that starts with a consonant but it is not signal, okay. उसने कहा कि जो पिंक कलर है, ठीक है, जिस पर्सन को पिंक कलर पसंद है उसने कौन सा टॉपिक चूज़ किया है, उसने वो टॉपिक चूज़ किया जो कि स्टार्ट किससे होता है, एक कॉन्सोनेंट से स्टार्ट होता है। मतलब क्या बात किसकी कर रहा है वो, एक फीमेल की बात कर रहा है, ठीक है। इन तीनों में से कोई एक होगा, लेकिन वो सिग्नल नहीं है, मतलब क्या ये क्या हो सकता है, या तो ये फ्रिक्शन होगा या फिर डेटाबेस होगा, ठीक है, उसके बाद F chose database and was paired with D. F ने डेटाबेस चूज किया, यहाँ पर क्या आएगा, डेटाबेस आएगा। ठीक है, और उसका पेयर किसके साथ है, डी के साथ है, मतलब क्या ये भी और डेटाबेस आएगा। ठीक है, अब देखिए अगर मैं यहाँ पर बात करूँ ई की, ई क्या है, फीमेल है, तो इन तीन टॉपिक्स में से कोई होगा। ठीक है, लेकिन अगर मैं बात करूँ डेटाबेस तो ऑलरेडी यहाँ पर क्या हो गया, कवर हो गया ना, डेटाबेस तो अब यूज़ होगा नहीं, क्योंकि एक कोई टॉपिक दो ही पर्सन ले सकते हैं, मतलब जो कि ग्रुप में, इजंट it. और अगर मैं ई की बात करूँ, ई फ्रिक्शन भी नहीं है, ठीक है, उसको क्या टॉपिक नहीं पसंद है, फ्रिक्शन नहीं पसंद है। इसका सिंपल सा मतलब क्या हो गया, उसको क्या पसंद होगा, उसको सिग्नल्स पसंद होंगे, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, सिग्नल्स आ जाएगा। ठीक है, I hope ये चीज़ समझ में आई होगी। उसके बाद उसने बोला कि P is partner is not S, okay, और जो पी है उसका पार्टनर एस नहीं है, ओके, पी का पार्टनर एस नहीं है। ठीक है, उसके बाद उसने क्या बोला हमसे, the person who likes blue colour is going for the topic that starts with a vowel, okay, और वो पर्सन जिसको ब्लू कलर पसंद है, ठीक है, वो किस टॉपिक के साथ आता है, उस टॉपिक के साथ जो कि वॉवल से स्टार्ट है, मतलब कि वो एक मेल है। ठीक है, उसके बाद उसने बोला कि, उम, R likes green colour whereas D likes white colour. R को ग्रीन कलर पसंद है, ठीक है, और डी को वाइट कलर पसंद है, ओके, तो यहाँ भी क्या होगा, वाइट होगा। ठीक है, और उसके बाद S did not choose to signal, okay, और उसने कहा कि एस ने, आ, सिग्नल टॉपिक नहीं लिया है, ओके, एस ने सिग्नल टॉपिक नहीं लिया है, हम्म, सिग्नल। ठीक है, अब देखिए अगर इसने सिग्नल नहीं लिया है, डेटाबेस ये हो नहीं सकता है, क्योंकि डेटाबेस ऑलरेडी क्या हो गया आपकी कवर हो गए, तो बचा क्या, फ्रिक्शन बचाना, तो यहाँ क्या आ जाएगा, फ्रिक्शन आ जाएगा। ठीक है, अब ये फ्रिक्शन हो गया, हम एक चीज़ जानते हैं क्या कि एस पी के साथ नहीं है। अब आपके पास अगर मैं फीमेल की बात करूँ तो फीमेल में बचा क्या, सी ही तो बचा ना हमारे पास। ठीक है, तो इसका मतलब क्या होगा, एस का पेयरिंग किसके साथ हुई होगी, आ, वो फीमेल के साथ हुई होगी, मतलब सी के साथ हुई होगी। फ्रिक्शन यहाँ आ जाएगा। ठीक है, अब बचा क्या आपके पास, आपके पास बचा है अ सिग्नल, तो सिग्नल आ जाएगा यहाँ पर, और सिग्नल में भी अगर मैं कलर की बात करूँ तो येलो कलर। ठीक है, ओके, उसके बाद उसने बोला कि T's favourite colour is blue, okay, T का फेवरेट कलर क्या है, ब्लू है। ठीक है, ओके, और इसके बाद अगर मैं देखूँ तो the person who chose oscillations does not like green colour. Okay, और वो पर्सन जो ऑसिलेशंस टॉपिक लेता है, ठीक है, आ, उसको ग्रीन कलर नहीं पसंद है। मतलब कि अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो यहाँ पर देखिए ऑसिलेशंस आपके पास नहीं आ सकता है, ठीक है, ये चीज़ समझ में आई। ओके, और उसके बाद if R chose antenna as their PhD topic then Q do not like green colour. Okay, अगर आर एंटेना चूज करता है, ठीक है, in that case Q green नहीं होगा, उसने हमें ये कंडीशन और दी है, ठीक है। अब देखिए इसका हम यूज़ किस तरीके से कर सकते हैं जो भी हमारे पास कंडीशंस बची हुई हैं। ओके, अगर मैं बात करूँ आपसे किसकी, पिंक कलर की। सो पिंक कलर का हमें एक चीज़ कंफर्म थी, उसने क्या बोला था कि the pink colour is liked by the person going for the topic that starts with consonant, मतलब कि वो फीमेल की बात कर रहा था, ठीक है। पिंक कलर किसको पसंद है, फीमेल को पसंद है। अब फीमेल में अगर मैं देखता हूँ तो आपके पास यही तो रह गया ना, ठीक है, जो फीमेल रह गया वो ये रह गया और एक ये रह गया, तो इसका कलर क्या हो जाएगा, पिंक हो जाएगा, ठीक है। इसमें आए हो किसी को दिक्कत नहीं हुई होगी। ओके, उसके बाद अगर मैं बात करूँ उसमें कि ब्लू कलर जिसको पसंद है उसको क्या नहीं पसंद है, ऑसिलेशंस और एंटीना, ठीक है। इसका मतलब उसको क्या पसंद होगा, अगर मैं बात करूँ तो यूनिवर्स टॉपिक पसंद होगा, क्योंकि वो किसकी बात कर रहा है, मेल की बात कर रहा है ना, तो यूनिवर्स हो गया यहाँ पर। सो इसका मतलब एक चीज़ कंफर्म है हमें कि अगर मैं बात करूँ आपसे यहाँ पर, ठीक है, सो यहाँ पर आपके पास यूनिवर्स नहीं आ सकता क्योंकि यूनिवर्स ऑलरेडी यहाँ पर क्या टी के साथ आ गया, ठीक है। सो जो टी के साथ पेयरिंग करेगा उसके पास होगा यूनिवर्स टॉपिक, तो इजंट it. अगर मैं आर की बात करूँ तो आर के पास ग्रीन है और ग्रीन वाला ऑसिलेशन टॉपिक नहीं लेता है, तो वो कौन सा टॉपिक लेगा फिर आपके पास, आ, कौन सा टॉपिक, एंटीना बचा, तो एंटीना आ जाएगा यहाँ पर। फाइन। उसने हमसे क्या बोला था कि अगर आर एंटीना टॉपिक लेता है इन that case Q के पास ग्रीन नहीं होगा, अगर क्यू के पास ग्रीन नहीं होगा तो बचा का, अब ये दोनों तो सेम हो रहे हैं ना, ठीक है, और ग्रीन बचा क्या है आपके पास, सिर्फ एक बचा हुआ है। इसका एक चीज़ कंफर्म है कि यू आपके पास क्या होगा, ग्रीन होगा, ये अगर ग्रीन है इन that case ये क्या होगा, एंटीना होगा, ठीक है। और उसके बाद आपके पास बचा क्या, ब्लू बचा हुआ है, तो ब्लू आ जाएगा यहाँ पर, मतलब यूनिवर्स इधर है टॉपिक, ठीक है, और ब्लू कलर। और आपके पास बचा क्या, आपके पास एक टॉपिक बचा हुआ है, हम्म, कौन सा, ऑसिलेशन, तो ऑसिलेशन आ जाएगा यहाँ पर, फाइन। और अगर मैं कलर की बात करता हूँ तो एक कलर आपके पास क्या बचा हुआ है, ब्राउन बचा हुआ है, तो ब्राउन आ जाएगा यहाँ पर।
ठीक है, फाइन। सो ये बनेगी इसकी फाइनल Puzzle. ठीक, I hope आपको क्लियर हुआ होगा कि किस तरीके से हमने इसको अप्रोच करा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए। ओके, सो इस Puzzle में गिवन क्या है, देखिए, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अब मैं इसे एक्सप्लेन करता हूँ। सो क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, उसने बोला कि A B C D E F G H, मतलब ये आठ लोग हैं, sitting around a circular table facing the centre. ठीक है, सबके सब कहाँ बैठे हुए हैं, एक सर्कुलर टेबल पर बैठे हुए हैं और वो फेस कर रहे हैं किसको, सेंटर को। Each one of them has different profession. Okay, और हर किसी का अलग अलग प्रोफेशन है, प्रोफेशंस के नाम यहाँ पर दिए हुए हैं। ठीक है, उसके बाद अब इसने फिर हमें कंडीशन दी, तो ये तो बहुत बेसिक चीज़ उसने बताई कि आठ लोग हैं जो कि सेंटर में बैठे हुए हैं, I mean circle में बैठे हुए हैं, सबके सब सेंटर की तरफ देख रहे हैं और सबका अलग अलग प्रोफेशन है। अब इन्हीं सब पर बेस्ड उसने हमें यहाँ पर कंडीशंस दी हैं, तो एक काम करते हैं हम क्या कि कंडीशंस को प्रॉपरली लिख लेते हैं और फिर उसके बाद इस Puzzle को सॉल्व करेंगे। तो देखिए, ओके, सो एक काम करता हूँ मैं यहाँ पर दो पॉसिबिलिटीज़ बना लेता हूँ। टोटल मेंबर्स कितने हैं आपके पास, एट मेंबर्स है ना, so one and then two. ठीक है, अब कंडीशंस क्या दिए उसने हमसे बोला है कि A sits third to the right of teacher, A कहाँ पर है, third to the right of teacher, okay, and then D sits second to the left of G, D कहाँ पर है, second to the left of G, okay. G is not an immediate neighbour of teacher, okay, और जी इमीडिएट नेबर नहीं है किसका, टीचर का। ठीक है, उसके बाद only one person sits between B who is the shopkeeper and teacher, okay, उसने बोला कि सिर्फ एक पर्सन है किसके बीच में, बी जो कि एक क्या है, शॉपकीपर है, और टीचर के बीच में। ठीक है, उसके बाद the one who is an architect sits third to the right of the shopkeeper, okay, और वो पर्सन जो कि क्या है, एक आर्किटेक्ट है, uh, वो कहाँ पर है, third to the right of shopkeeper, third to the right of shopkeeper. ठीक है, उसके बाद E is neither a businessman nor a painter, okay, E ना ही बिजनेसमैन है और ना ही पेंटर है। ठीक है, उसके बाद H sits between architect and engineer, okay, और एच आर्किटेक्ट और इंजीनियर के बीच में है, फाइन। उसके बाद E is not an immediate neighbour of H, okay, और ई इमीडिएट नेबर नहीं है एच का। उसके बाद engineer sits third to the right of clerk, okay, और इंजीनियर कहाँ पे है, वो है third to the right of clerk. ठीक है, उसके बाद only one person sits between businessman and F, okay, सिर्फ एक पर्सन है बिजनेसमैन और एफ़ के बीच में, ठीक है। उसके बाद फिर उसने हमसे क्वेश्चन पूछा हुआ है। सो, इसको बनाते हैं जल्दी से देखिए। अगर मैं यहाँ से, हम एक चीज़ जानते हैं ना, सबके सब क्या देख रहे हैं, सेंटर की तरफ देख रहे हैं। सो स्टार्ट करते हैं, एक इस कंडीशन से स्टार्ट करते हैं। अगर मैं पुट करना चाहता हूँ टीचर को, तो मान लेते हैं ये आपके पास क्या है, टीचर है, ठीक है। इन that case ए आपके पास क्या होगा, एक दो छोड़कर ए होगा यहाँ पर। अगेन ये टीचर है तो एक दो छोड़कर ए होगा यहाँ पर इसके राइट में, ठीक है। उसके बाद अगर मैं लिखता हूँ तो देखिए ये कहाँ जाएगा, बी। टीचर और बी के बीच में एक पर्सन है ना, तो हो सकता है कि आपके पास बी यहाँ पर हो, एक पॉसिबिलिटी में शॉपकीपर है वो, और एक पॉसिबिलिटी में एक छोड़कर यहाँ पर हो, बी शॉपकीपर, ठीक है। उसके बाद अगर मैं देखूँ तो शॉपकीपर के थर्ड टू the right क्या है, आर्किटेक्ट है, तो मतलब क्या एक दो छोड़कर यहाँ पर क्या होगा, आर्किटेक्ट होगा, ठीक है। एक दो छोड़कर यहाँ पर क्या होगा, आर्किटेक्ट होगा, फाइन। उसके बाद आर्किटेक्ट और इंजीनियर के बीच में क्या है आपके पास, एच है, उसने हमसे ये चीज़ बोली है, और ई पास में किसके, एच के, ठीक है। ये कंडीशन, ये कंडीशन और इस कंडीशन, इन तीन कंडीशंस को हम यूज़ करते हैं। कैसे, देखिए अगर मैं पुट करता हूँ एच को यहाँ पर, फाइन, और इंजीनियर को यहाँ पर, इन that case देखिए इंजीनियर कहाँ पर है, वो थर्ड टू the right है किससे, क्लर्क से। लेकिन अगर मैं इस पर्सन की बात करूँ तो ये पर्सन किसके थर्ड टू the right है, टी, टीचर के ना। इसका मतलब क्या है, यहाँ पर क्लर्क तो आ नहीं सकता है, तो ये पॉसिबिलिटी तो आपके पास क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। मतलब कि यहाँ पर इसके पास एच नहीं आ सकता, तो फिर इस पॉसिबिलिटी के हिसाब से एच आएगा यहाँ पर, और यहाँ पर क्या होगा आपके पास, इंजीनियर होगा, ठीक है। इसको एक बार आप करता हूँ, देखिए अगर यहाँ पर इंजीनियर है तो मैं क्लर्क को कहाँ पर रख सकता हूँ, क्लर्क यहीं पर आएगा आपके पास, फाइन। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पर भी चेक करता हूँ, ठीक है, आपके पास आर्किटेक्ट यहाँ है ना, अगर मैं इन केस एच को लेता हूँ यहाँ पर, इंजीनियर लेता हूँ यहाँ पर, इंजीनियर कहाँ पर हो जाएगा, थर्ड टू the right किसके हो जाएगा, टीचर के हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर होना क्या चाहिए था, क्लर्क होना चाहिए था। इसका मतलब क्या है, एच आएगा यहाँ पर, फाइन, और आपके पास इंजीनियर आएगा यहाँ पर, ठीक है। फिर अगर मैं बात करता हूँ किसकी, क्लर्क की, तो क्लर्क आएगा यहाँ पर, ठीक है। अब अगर मैं बात करूँ किसकी, जी और डी की, तो देखिए जी आपके पास कहाँ कहाँ नहीं आ सकता, जी आपके पास यहाँ नहीं आ सकता, फाइन, जी आपके पास यहाँ नहीं आ सकता, जी आपके पास टीचर खुद नहीं हो सकता है, ठीक है। उसके बाद जी यहाँ नहीं आ सकता, जी यहाँ नहीं आ सकता, जी यहाँ नहीं आ सकता। जी के लिए दो प्लेसेस बची हैं, या तो ये प्लेस या फिर ये प्लेस, ठीक है। इन केस अगर मैं जी को यहाँ पर पुट करता हूँ तो जी के सेकंड टू द लेफ़्ट क्या होना चाहिए था, एक दो छोड़कर यहाँ पर डी होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर क्या ए है तो यहाँ नहीं हो सकता। अगर मैं इन केस जी को यहाँ पर पुट करता हूँ तो इसके सेकंड टू द लेफ़्ट क्या होना चाहिए था, डी होना चाहिए था, लेकिन यहाँ भी नहीं हो सकता। और कहीं मैं जी को पुट कर नहीं सकता हूँ, इस वजह से ये पॉसिबिलिटी तो आपके पास क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। अगर मैं इस पॉसिबिलिटी में बात करता हूँ, इन that case देखिए आपके पास हम्म, यहाँ नहीं आ सकता जी, यहाँ नहीं आ सकता जी, फाइन। उसके बाद अगर यहाँ पुट करता हूँ तो यहाँ भी नहीं आ पाएगा, क्योंकि इसके सेकंड टू द लेफ़्ट में क्या नहीं हो पाएगा, डी नहीं हो पाएगा, यहाँ नहीं हो पाएगा, यहाँ, हाँ यहाँ होने के चांसेस है, फाइन, यहाँ नहीं हो सकता है, यहाँ नहीं हो सकता है, तो सिर्फ इसके पास एक ही प्लेस बची है, जी होगा यहाँ पर, ठीक है। इसके सेकंड टू द लेफ़्ट में क्या है, डी है, डी आ जाएगा यहाँ पर, फाइन। और उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ किसकी, इसकी बिजनेसमैन और एफ की, तो बिजनेसमैन आप कहाँ पर पुट करा सकते हैं, देखिए यहाँ पर इन चारों में कहीं नहीं, यहाँ कहीं नहीं, एक दो और तीन, ये तीन प्लेसेस बचे हैं, but you have to consider F को भी, ठीक है। इन केस अगर मैं पुट करता हूँ बिजनेस को यहाँ पर, इन that case एक छोड़कर एफ यहाँ नहीं आ पाएगा, एक छोड़कर एफ यहाँ नहीं आ पाएगा, ठीक है। अगर मैं पुट करता हूँ बिजनेस को यहाँ पर, इन that case एक छोड़कर एफ यहाँ पर आ सकता है, चांसेस है, एक छोड़कर यहाँ पर नहीं आएगा। अच्छा चलिए, अगर मैं बिजनेस को यहाँ पर पुट करता हूँ, ठीक है, और मैंने एक छोड़कर एफ को मैंने यहाँ पर पुट कर दिया, फाइन। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ आपसे किसकी, ई की, सो देखिए ई आपके पास एच के पास तो आ नहीं सकता, उसने मना करा हुआ है यहाँ पर, है ना। सो मैं कहाँ पर पुट करा सकता हूँ, यहाँ पर, लेकिन उसने क्या बोला था कि एच आपके पास, सॉरी ई आपके पास बिजनेसमैन नहीं है, ठीक है। यहाँ पर बात मैं किसकी कर रहा था, ई की कर रहा था ना, तो इसका मतलब क्या है कि एक चीज़ हमें कंफर्म होगी कि बिजनेसमैन यहाँ पर नहीं आएगा। अगर बिजनेसमैन यहाँ पर नहीं आएगा तो उसके लिए सिर्फ एक प्लेस बची है, ये प्लेस हम उसको यहाँ पर पुट कर सकते हैं। देखिए ओके, अगर मैं बिजनेसमैन को यहाँ पर पुट करता हूँ, fine, in that case F कहाँ पर आएगा, एफ के लिए दो प्लेसेस बची है, एक ये पोजीशन है, एक आपके पास एक जो छोड़कर यहाँ पर पोजीशन है, ठीक है। इन केस अगर मैं एफ को यहाँ पर पुट करता हूँ, ठीक है, सो आपके पास ई के लिए ये प्लेस बचेगी, ये प्लेस बचेगी, जो कि आ नहीं सकता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, एफ आएगा यहाँ पर, फिर उसके बाद ई आएगा यहाँ पर, फाइन। फिर अगर मैं बात करूँ आपसे, एक पर्सन आपके पास बचा हुआ है, उसको आप यहाँ पर पुट करा दिए, देखिए क्या बचा है, ए बी सी, सी बचा हुआ है ना आई थिंक, हाँ सी आ जाएगा यहाँ पर, फाइन। उसने हमसे क्या बोला था कि ई ना ही बिजनेसमैन है ना ही पेंटर है, इसका एक चीज़ कंफर्म होगी क्या कि आपके पास पेंटर क्या होगा, पेंटर होगा यहाँ पर, और आपके पास ई क्या बन जाएगा, ई बन जाएगा बैंकर।
Fine, so ये बनेगी इसकी फाइनल Puzzle. अब उसने क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा है कि which of the following is true with respect to the sitting arrangement. Okay, इसमें से क्या ट्रू है देखिए, E is an immediate neighbour of engineer, E immediate neighbour है इंजीनियर का, नहीं ये तो गलत है। उसके बाद ई आर्किटेक्ट है, ये भी गलत है। The clerk is an immediate neighbour of banker, clerk immediate neighbour है बैंकर का, हाँ ये चीज़ सही है। उसके बाद the teacher sits between H and engineer, okay, और जो टीचर है वो किसके बीच में है, एच और इंजीनियर, नहीं ये चीज़ गलत है। उसके shop, uh, shopkeeper sits second to the right of teacher, okay shopkeeper कहाँ पर है, सेकंड टू the right, ये भी गलत है। ठीक है, इसका मतलब क्या है, third one is true. Fine, so I hope जितना भी आज हमने करा वो आपको समझ में आया होगा। Thank you so much.